तो मैं आजे यादव भाया का ब्रीफली प्रेचे रख देती हूँ, आजे यादव भाया और माही दिदी दोनों ही छतरपूर मध्यपरदेश में के निवासी हैं, आजे भाया पतरकार हैं और भाया आज फोर्थ टाइम अपनी शेरिंग को मौर्निंग सेशन में रख रहे है आपसी एक कलेटलेश काफी रहा जो भाया ने पिछली बार भी शेर किया था और उससे उपर उठकर अब वो अन्या परिवारों को जोडने का काम कर रहे हैं, तो भाया को बोलोंगी, एंग भाया आप अपनी शेरिंग को रख सकते हैं, आपके पास माइक है जी, नमस्ते सभी को और UHP टीब को मेरी ओर से क्रतग्यता आभार भरा प्रणाम, सबसे पहले जो परिचाय दिया है दीदीने, मैं उसको थोड़ा सा ब्रीफ करूंगा मेरा नाम अजयादो है, और मेरा जन्मिस्थान सिवनी में हुआ है, और अभी हम लगभग 20 सालों से च्छतरपुर में रह रहे हैं पत्रकारिता से मेरा सरोकार है, और लगभग 2021 से जबसे मैं आदर्णिय भगवान सिंग परमार जी के संपर्क में आया हूँ तो भाई सब के ही मार्वग दर्शन में मैंने पत्रकारिता को एक नहीं दिशा को क्ते पाने में मैं कामियाब हासिल हूँ और शेहर में भी मुझे पॉस्ट्टिव पत्रकार के नाम से अब लोग स्विकार कर रहे हैं मुझे सिर्फ पहले पत्रकारिता में जो माहौल था या जो हमारे आसपास में देखता था मैं वैसे ही था मुझे पता नहीं था कि परिवार को चलाने के लिए क्या बहतर व्यवस्ता हो सकती है कैसे हम एक समरद्धी को ला सकते हैं जो सार्थक धन है वो कैसे इखटा कर सकते हैं तो मैं चाहे जैसा धन इखटा करता था लेकिन अब मैं मुल्यांकन करने के बाद ही पूरी समझदारी के साथ ही वहां तक कनेड़ने ले पाता हूँ और जब से मैं EUHP के साथ जुड़ा हूँ, भाई साथ जुड़ा हूँ तो निरंतर रोज दर रोज मेरे कार में, बेवहार में, परिवार में डेली कुछ ना कुछ परिवरता ना रहे है पहले हमारे यहां जो दिक्कत थी वो भोजन स्वास्थ है इस पर ज़्यादा दिक्कत थी जो धन का व्य होता था लेकिन अब मैं देख रहूं कि सिक्षा में सबसे ज़्यादा धन की जरूरत होती है और सिक्षा के लिए ही मुझे ज़्यादा तर धन की एकत्री करन करना पड़ता है जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को जो सुवे से उठा देते हैं बोज लाद देते हैं यूनिफॉर्म तरह तरह की सौक्स सूस ये तमाम चीजें नहीं तो हमारा परिवार इतना अच्छा चल रहा है सम्रद्धी में इतना बढ़िया है जबसे हम यूच बी के सा अपने अभ्यास की जो दो अभ्यास हैं उनपर मेरी कितनी गतीवनी है और मैं कितना इन अभ्यासों को जी पा रहा हूँ तो सबसे पहले जो step है वो है स्वयम के द्वारा स्वयम को देखना हर्षण देखना लेकिन हर्षण तो नहीं मैं कह पाऊंगा लेकिन 24 गंटों में जितना हम आराम करते हैं हमारी body जितनी आराम करती है उसी को छोड़े तो बाकी लगभग 12 गंटों में 8-10 गंटे तो मैं ये देख पाता हूं कि मेरी कल्पना शीलता में क्या चल रहा है मेरे जो एक्छाएं थी जो भाव विचार और आशा थी वो पहले बहुत ज्यादा एक्छाएं थी मैं बहुत बड़ा आदमी बनना चाहता था एक बहुत बड़ा पत्रकार अपने आपको समझने लगा था औ पूरे विश्विस्तर का एक बड़ा पत्रकार बनू अच्छी अपनी स्पीच को रख पाऊं मेरे पास अच्छे कपड़े हो अच्छी गाडिया हो मेरी फ्रेंड सरकिल जादा हो और हाई सुसाइटी में मेरा उठना बैठना हो तो अब मैं देख पा रहा हूं कि लगभग इन तीन-चार सालों में ये विचार ये कल्पना शीलता ये भाव बदले हैं और अब मैं किवल वही इक्छा वही भाव वही विचार आशाओं को देखता हूं चला पाता हूं जिन में सुख हो सम्रद्धी हो संबंध हो व्यवस्था हो सहस्तित हो आगे स्टेप में मैं बात करना चाहूंगा कि इस छण मुझे में जो भाव विचार चल रहा है वह मेरे लिए कितना आसान है या वो मानविये स्वभाव के अनुरूप है या नहीं या मैं इस भाव को निरंतरता में बनाया रखना चाहता हूँ या नहीं तो अब मुझे स्पष्ट दिखने लगा है कि यदि मेरे अंदर बहुत ही सार्थक भाव विचार चल रहे हो तो वो निरंतरता में हम बनाया रखना चाहते हैं और यदि हम दुखी होकर या किसी से दुख पाकर अपने भाव विचार में कोई गड़बड़ी करते हैं तो हम बहुत दुखी होते हैं और ये विचार ज्यादा लंबे समय तक भी हम नहीं वनाया रखना चाहते हैं आगे जो थर्ड स्टेप है उसके बारे में मैं बताना चाहूंगा कि इस छण मुझ में जो भाव विचार चल रहा है उस भाव के साथ मैं कैसा हूं बहुत ही आराम में रहता हूं या परिशान रहता हूं बहुत ही संगीत में हूं या अंतर विरोध में रेंदर चल रहा है मैं सुखी हो रहा हूं या दुखी हो रहा हूं इस स्टेप में मैं अब बहुत ही आसानी से ये देख पा रहा हूं कि मुझे आराम में रहना संगीत में रहना और सुख रहना ही पसंद है इस चंड हर चंड या मुझ में जो भी भाव विचार चलते हैं इसका निर्णे कौन लेता है पहले लगता था कि भारी कोई विक्ति है उसके कारण ही मेरे भाव विचार में परिवर्दन हुआ है या जो निर्णे मैंने लिया है वो उसके कारण लिया है कारण हम पहले बहार को माना करते थे जैसे पहले हमारे जो घर में विवाद हुए हमारी धर्म पत्नी के साथ तो कहीं न कहीं हमें लगा कि हमारे भाव विचार नहीं मिल रहे है तो ये विवाद इतने हद तक आगे जैसे ही भाई साब आधरनी स्रीभगवान सिंग पर्मार जी और भवी जी अरुना पर्मार जी ने हमें UHB के बारे में समझाया हमारे परिवार से मिले तो हम काफी हद तक ये देख पाए हैं कि समस्या हम जितना बाहर देख रहे हैं उससे कहीं ज्यादा हमारे अंदर तो ये एक छोटी सी गटना मुझे याद आई इस स्टेप पर अगले स्टेप में मैं बताना चाहूँगा कि मुझ में जो भी भाव विचार चलता है उसका निर्णय का आधार क्या होता है क्या मैं अपनी समझ के आधार पर ही ये निर्णय लेता हूँ या किसी मानेता के आधार पर लेता हूँ तो अब मैं देख पाता हूँ कि यदि मैं सही समझ के साथ सही समझ के आधार पर सही भाव के साथ निर्णय ले रहा हूँ तो वो काफी हद तक हमारे निरंतर सुक के लिए साहयक होता है और यदि हम किसी पुरानी मानिता के आधार पर निर्णे लेते हैं तो वो कही न कही हमें दुख का कारण होता है तो अभी भी कभी कभी जो पुरानी मानिता हैं या पुराने संसकार हैं उनके कारण हम ले पाते हैं वो निर्णे जिन से हम दुखी हो जाते लेकिन थैंक्स टो यूएच बी, थैंक्स टो भाई साहब, भावी साहब की वो हमारे तने नस्दीक हैं, करीब हैं कि हम बार-बार वहाँ पे उनसे बात कर सकते हैं, उनसे कंसल्ट कर सकते हैं यहां तक कि जो मेरी दौण भाग है, पत्रकारीता को लेकर काफी सारी न्यूजें का जो कलेक्शन रहता है, तो मैं उसके लिए बाहर जिलों में भी जाया करता था, और ज्यादा हुआ तो मैं किसी दूसरे प्रदेश की सरफ रवाना हो जाता था, परिवार को, समाज को लेकिन अब वो धोड़ भाग इतनी कम हुई है, अभी रिसेटली एक हफते में तो इतना कम हुआ है, कि वो सारी जो एनरजी है, अब वो मैं UHV के साथ गुजारने में, उसको समझने में, उसको पढ़ने में लगा रहा हूँ, और ट्यूटी के दौरान भी मैं इतना सहज औ है, तो इसका कारण क्या है, तो वो अपने आप UHV को जानना चाते हैं, इसे जोड़ना चाते हैं, तो एक छोटी सी घटना मुझे यहाँ पर याद आई, छटवे स्टेप में मैं बताना चाहूंगा, कि कौन सा भाव मेरे लिए बहुत सहज है, स्विकार है, तो ये बहुत ह आसानी से हमें दिख रहा है, कि हमें लोगों के साथ relationship, संबंध का भाव बहुत ही ज्यादा स्विकार है, ना कि विरोध, हमें व्यवस्था में रहना पसंद है, ना कि कि किसी प्रकार की व्यवस्था में, हमें सहस्तित्थों का भाव ही पसंद है, ना कि संगर्ष का, और अ जाया है कि आप फिरोध अव्यवस्था और संघर्ष में अभी तक जीते आये हैं तो अब जो ये संघर्ष का एरिया है इसको आप लांग कर इस तरह पाईए जहां पर प्रकृति आपके साथ है जो संबंद में हैं पूरी व्यवस्था नेचर की बनी हुई है और आपका जो अस्तित्वे वो प्रकृति के साथ मिलकर सहस्तित्व को पूरा करेगा तो ये मुझे अभी और जादा डीपली समझ में आया है और मैं इसको और भी जादा प्रयास कर रहा हूं समझने का अगले स्टेप में मैं ये सुनिश्चित कर पाता हूं कि इस छंड मेरा भाव संबं संबंद, विवस्था और सहस्तित्व के अर्थ में बिल्कुल बना हुआ है ना कि इसके अनता है इसी आधार पर इस छंड में मैं हमेशा संगीत में सुखी में रहता हूं और निरंतर सुखी रहता हूं मैं देख पाता हूं कि जब भी मैं संबंद विवस्था और सहस्थित को संपूर्टा में समझता हूं तब मैं उसी के अनुरूप अपने भाव विचार का निर्णा करता हूं और हमेशा आराम में रहता हूं तब ही मैं दूसरों को भी सुख दे पाता हूं तो ये पहला स्टेप है जिससे मेरी काफी कुछ गती है और मैं लगातार प्रयास रही हूँ और हमारे जो परिवार है उनके साथ भी हमारा परिवार सभा रोजाना होती है और जिस दिन नहीं हो पाती उस दिन पिताजी भी कहते हैं कि आज हम लोग बैटे नहीं है हमारी बात नहीं हुई है तो इतना मैं अभ्यास एक को भी समझ पाया हूँ अभ्यास दो में मैं जितना समझ पाया हूँ वो आपके साथ साजा करता हूँ जिसमें हमने material unit को समझने की कोशिस की है जो हमारी body है, शरीर है तो इसमें मैं बताना चाहूँगा जो पहला step है स्वेम से शरीर को देखना तो इसमें पहले होती थी थोड़ी सी तकलिफ लेकिन अब हम हमारा जो ध्यान है वो थोड़ा थोड़ा जाने लगा है कि हम कैसे self को अलग करके उसको body को देख सकते हैं और मैं हूँ और मेरा शरीर है ये दोनों वास्तविक्ता हैं और ये दोनों परसपर धूरी में हैं इनके बीच जो है वो शुन है ये अभी हम इसको देखने की कोशिश कर रहे हैं इस तरह थ्यान थोड़ा अभी बनाने की कोशिश लगाता जारी है दूसरी स्टेप में बताना चाहूंगा कि मेरे और शरीर के पीच में जो भी हम सूचना हैं उनका आदान प्रदान हम कर रहे हैं वो उसका माध्यम भी शुन है मेरे और सरीर के पीच में सूचनाओं का आदान प्रदान हो रहा है और इसका माध्यम जो है वो शून है इस तरफ मेरा ध्यान जा रहा है आगे शरीर को क्या संकित देना है किस समवेधना को पढ़ना है इसका निर्णे भी मैं ही लेता हूँ इसको भी बहुत अच्छे से हम अब समझ पा रहे हैं जैसे हमारे शरीर में कभी कोई तकलीफ होती थी कभी कोई दर्द होता था तो recently हम कोई medicine की तरफ जाते थे या उसको आराम देने की कोशिश करते थे लेकिन कभी कभी जब बहुत ही immediately work है कहीं पहुँचना है और कहीं चोड़ भी लग गई है तो वहां से हमारा शरीर से ध्यान हट जाता है उस समवेधना को हम नहीं पढ़ते तो यह हम अब देख पा रहे हैं कि इसका निर्णे मैं ही लेता हूँ फॉर्थ स्टेप में मैं समवेधना हूँ या मेरे और समवेधना के बीच दूरी है अब मैं इस वाक्य को भी जो एक छोटा सा वाक्य इसको अब समझ पा रहा हूँ और मेरा ध्यान इसकी तरव अब लखबख जाने लगा है कि समवेदना और सेल्फ तोनों के बीच में एक दुरी है जैसे कि हम कह सकते हैं कि हमें कोई चोट लग जाती है तो उस चोट को हमें रीट करना है या नहीं करना है उससे जो दर्द हो रहा है वो self और उस दर्द के बीच में एक दूरी है यह मैं समझभाया अगले step में है जो बाहर परिस्थिती का प्रभाव है वो शरीर तक पहुंचता है उसे मैं निर्णे पूर्वक पढ़ता हूँ फिर उसे आर्थ देता हूँ और उससे प्रभावित होता हूँ या फिर नहीं होता हूँ तो ये भी हमें थोड़ा साइस्पष्ट हो रहा है क्योंकि जब भी कोई बाहरी विक्ति हमारी आलोचना करता है या हमारी प्रसंसा करता है तो हम बहुत जल्दी प्रभाव में आ जाते हैं अभी भी ये थोड़ी माननेता हमारे अंदर है जो उसमें हम उसको निर्णय पूरवक पढ़ पाते हैं फिर उसको अर्थ देते हैं फिर उसी तरह हम जिम्मेदारी पूरवक प्रस्तूत होते हैं इसमें भी हमारी समझ अब बन रही अगले स्टेप में जो बाहरी परिस्थिती से जो भी सूचना हम तक प्राप्त होती है उसे मैं अपने किसी पुरानी मानता के आधार पर पहले समझता हूँ या मेरे जो पुराने संसकार हैं उस आधार पर उसे अर्थ दे रहा हूँ फिर उसके बाद में प्रतिक्रिया अपनी देता हूँ तो प्रितिक्रिया में ही हमारी जो है वो परतंत्रता समझ में आती है क्योंकि वहां से जो है ट्रिगर का काम हो जाता है वो हमें यदि प्रोत्साहित करते हैं तो हम बहुत ही खोश हो जाते हैं और हमारे यदि क्रिटिसाइज होती है तो हम बहुत ही दुखी हो जाते हैं तो अनुकृत्या में ही स्वतंत्रता है, सही समझ में ही स्वतंत्रता है, यहां पर ये बात मुझे समझ में आ रही है। साथ सूचनाओं का आदान प्रदान करता हूँ, और इसके बीच जो सूचनाओं का आदान प्रदान होता है, वो भी माध्यमशूर्न है, यह काम आवशक्ता के अनुसार सामिक रूप से हम करते हैं। सापताहिक परिवार सभाय होती हैं, और नए-नए मुद्धों पर वीडियो और संगोष्ठी आयोजित होती हैं। तो वहाँ पर भी मैं जिम्मेदारी पूर्वक जाकर जितना संभव हो मैं कोशिश करता हूँ, help करूँ वीडियो बनाने में। वीडियो बनाने लगे हैं। अच्छा मैं एक बात और बताना चाहूँगा कि जो पहले मैं वीडियो बनाता था। ब्लोग्स के लिए या न्यूज के लिए तो उसमें सार्थक्ता ढूर्णनी पड़ती थी और वह बहुत कम होती थी। लेकिन अब जबसे हम लगातार इवजवी से जुड़े हैं, इसको समझ रहे हैं, तो मारदर्शन भी हमें जो प्राप्त हो रहे हैं। तो उसमें हमें ढूर्णना नहीं पड़ता है सार्थक्ता को, हम सार्थक्ता से पूर्ण ही वीडियो कलेक्ट करते हैं, और उसी को लेकर शुरू करते हैं, तो टॉप और, मिडिल और और लास्ट और में पब्लिक ओडियन्स उसको पूरी तरह समझें, यह हमारा प्रयास र इसमें हमारा जो समय है, यूएजबी में लगाने का, पहले बहुत कम लगता था, अब इसकी गती बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, और मुझे तो यह लग रहा है कि यदि हम इसको जितना ज्यादा समय दें, जितना ज्यादा इन स्टैप्स को समझें, अपनी आत्मा में बिठा लें, तो उतनी जल्दी ही हमें ये समझ में आता है कि हमारा चन्द इस प्रत्वी में क्यों हुआ है, हम क्यों यहाँ पर आए हैं, पहले हम जो निरंतर भागदोर में लगे हुए थे, धनरजन में लगे हुए थे, किसी से भी, किसी की भी प्रतिक्रिया में ततकाल उसको जवाब देते थे, अपने बाहूबल का हम उप्योग करना चाहते थे, लेकिन अब ये सारी चीजें धीरे धीरे लगातार कम होते जा रही हैं, ये मुझे इस पस्ट दिख रहा है, तो इतनी बात मैं अपनी रखा हूँ यहाँ पे, आगे मेरे पिताजी हैं और धरम बतनी हैं, वो भी अपनी बात रखेंगी, तो अगली आवाज मेरे पिताजी की, श्री बाल अकराम यादाव जी आजाए मेरा बड़ा पुत्र है, और मैं सीवनी जिला करहने वाला हूँ, मैं सत्तर वर्ष का जन्वरी में हो जाऊँगा पुला, मैं यहाँ सन दुहजार से वास कर रहा हूँ, बुंदेल खंडेरिया में, माता पिता द्वारा दिये गए संसकार, बड़े भाईयों द्वारा दिये गए इसी को ध्यान में रख कर, हमने भी अपने तीन बच्चों को दो पुत्र हैं और एक कन्या है, दो पुत्र तो साधी सुद्र हैं, कन्या भर अभी प्रे गई हैं, चलतो उनके तो तरीके से सिका रहा हूं, बड़े बुड़े द्वारा दिगए सी के अनुसार, यूएजबी द्वारा माना मूल के बारे में भाईयों और बहन द्वारा समझाया जाता है, जीवन जीने की कला को विस्तार पूर वक्त से समझाया जाता है, मुझे बहुत अच्छा लगता है, आजय जब से जोड़ा है, तो बताते रहता है, बीच-बीच में हम लोग बेढ़ जाते हैं, अब अजय पुत्र तो नहीं, अब दोस्त की समान है, तो हम खुल के बात करते हैं, और बारीगी से वास हम मुझे समझाने की कोसिस करता है, क्योंकि मैं अभी-अभी जोड़ा हूँ, तो मुझे उत्ता केच करने की चमता नहीं है, या तो इसको उमर का तकाजा कह सकते हैं, या फिर अभी-अभी जोड़े हैं, कुछ ज़्यादत समय नहीं हुआ है मुझे, घर में काफी बदलाओं आ गया है हमारे घर में, जो बात-बात में तू-तू में में हुआ करती थी, हमें तो कोई नहीं है, सब नार्मल प्रूप से हो गया है, बड़ी अफस्कलाज जीवन या अपन चल रहा है, मैं बार-बार कोटी-कोटी धन्यवाद देना चाहता है, यू-एज-बी को, और इस से मैं स्रीमान भगवान भाई सहाब, एवम अरुना परमार जी, उनकी देवी जी से, जिनोंने भरपूर बहुत प्रयास किया, और हमारे आजय के सस्राल पक्ष, ए दोनों पक्षों को, यानि हमेशा समय समय पर आकर सम्झाना, उनको बताना, अपना समय निकालकर, मैं उनको बहुत-बहुत सुक्र गुजार है, यदि इस मौके में भी नहीं रहते तो पता नहीं हमारे साथ कौन सी घटना, कौन सी अन्होनी घटना घट जाती, तो अब हमे तो ऐसा लगता है कि हम यहाँ पर बुन दिल खान में अकेजिन नहीं हैं, क्योंसे कि आज़े भी जाता रहता है, हमना पर मारज के यहां, वहां बताते रहता है, वहां से आने के बाद तो काफी का दिमाक में मेरे बात बैशने लगी हैं, तो जितना मैंने कैश किया हूं, किना मैं आपको बता रहा हूं, मालव मूल के सम्मन, नहीं तो हमारे परिवार के लोग तो 600 किलमीटर दूर छिंदवाड़ा सिवनी जिले में थे, अब यहां पर हम एक प्रकार से अकेले ही थे समझो, भाई साब अगवान जी के रूप में हमारी साहता करने आ गए, उनका जैसा नाम है, वैसा ही काम है, मैं अपनी ओर से एवं अपने परिवार के ओर से योजिभी को ओटी-कूती धन्यवाद देता हूं, भाई जो बेहनों को ओटी-कूती धन्यवाद देता हूं, जो सोब्य से इते मड़िया प्रवचन अम्रत के समाने सुनाते हैं, इससे बार बेगड़ेना किसी का धन्यवाद. बहुत ही आसहज महसुम्स करते थे और अब ईश्वर गृपा से यूवी की करपा से हम लोग लगवग 24 घंटे सा्त में हैं हमारा कार भी एक हो गया है पहले हम रला गरला काम करते से साथ महीं काम करते हैं अहीं सथा में हम लोग साथ में मास्टर टेनर रहे हैं तो वो भी अ मैं अब कुछ बताना चाहेंगे अन्वा, मोहिनी जीद की आवाज़ जीदी, सभी को मेरा नमस्कार, मेरा नाम मोहिनी आदहर, मैं छता कुछी हूँ, मैं एक मार्श्टर ट्रेनर हूँ जैसा कि इससे पहले भी मैं अपनी दो सहरिंग दे चुकी हूँ कि हमारे घर में क्या कितना बिरोध था, कितना लड़ाई जगड़ा था, उसमें मैं पहले बता चुकी हूँ और सबसे पहले तुम्हे यह बता दूँ कि मैं यूएज़बी से लगभग एक साल से जोड़ी हूँ और इससे पहले पती मेरे दो-तीन साल से जोड़ी तो मैं इंडारेक्ट तरीके से यूएज़बी से जोड़ी ती, कभी क्लास सुन पाती थी, कभी नहीं सुन पाती थी पर पिछले एक साल से मैं यूएज़बी से जोड़ी हूँ और इसमें भी बच्चे छोटी होने की कारण या जोब के कारण कभी-कभी ऐसा भी होता है कि मैं क्लास अटेंड नहीं कर पाती हूं किसे कारण बस देखें जितना भी मैं यूएजबी से सुन रही हूं, सीख रही हूं, मैं ये तो नहीं कह सकती कि मेरी बहुत अच्छी तैया पर जितना भी मैं अपनी समझ बना पा रही हूं, उस हिसाब से आज मैं अपनी सेरिंग रखने वाली हूं, और जितना भी मैं अपने जीवन में उसको उतार रही हूं, जितना काम में यूएजबी का अपने जीवन पर बच्चों पर घर पर कर रही हूं, बही बात मैं अप मैं बता भी चुकी हूं कि हमारे घर में कितना लड़ाई जगड़ा था हमारे परिवार से साथ ससोर से पती से हम लोग इतने ज्यादा परिसान थे कि तलाग तक नौबत आ गई थी यहां तक कि ऐसा लगता था माहूल में कि तलाग तो ठीक है सुसाइट कर लेना चाहिए इतन मुझे लगता था और सबसे पहली बात तुम्हें यही कहूं कि जब सब मेरी मा या सब मुझे जादा प्रैसा डालती थी तो बिटत तुमको बदलना पड़ेगा अगर तुम बदल जाओगी तो आगे चल कि सब सही हो जाएगा तो मुझे लगने लगता थी कि यह क्या बात है मेरे समझतार मेरे बदलने से ऐसा या होगा कि सब कुछ बदल जा करती और मुझे लगनी लगता थी यह बात नहीं देखें जब भी मैं यह इजग जूरी इसमें सुना कि आप पहले स्वयम को देखें, जिससे हम जीवन को समझ रहे हैं, क्योंकि हमें जीवन को समझने की समझ ही नहीं थी, इस्टेप बन में भी कहा है कि मैं स्वयम को स्वयम से देखूं, तो मैं स्वयम को स्वयम से नहीं देख पा रही थी, उसकी कलपना सीलता को नहीं देख पा रही थी हमारी जो इच्छा थी बिचार थी समझती उसे बिलकुल समझने का प्रयास ही नहीं कर रही थी कि यह सब क्या है पर जब मैं धीरे-धीरे मुझे लगा कि भाई मां भी यही बोलती है कि खुद बदलो फिर यूएजबी की जब भी मैं क्लास लेती थी तो परड़े किसी ना किसी का सभाव के परिवर्तन के कारण कोई अच्छी समझ सुनती थी कि आज मैंने अपने सभाव को बदला है तो आज मेरे घर में यह हो गया तो मुझे लगता था कि या सुख में अगर रहना है तो पहले स्वयम को देखो कि मैं क्या हूँ क्या मेरे स भाव के कारण सब ठीक हो सकता है तो जब मैंने धीरे धीरे इसी बार पर प्रयास किया जीवन को समझा फिर मैं स्वयम को स्वयम से देख रही हूँ यह प्रयास किया मैंने कल्पना सीलता हमारे कल्पना सीलता में जो विचार आ रहा है वो किस प्रकार के आ रहा है भाव है ह तो पहले जब माहुल लड़ाई जगड़े का था तो बिचार भी बिरोध के ही आते थी। लेकिन जब अपनी सोच को और विचारों को बदला कि नहीं हमको विरोध में नहीं रहना है क्यों कि इससे सबसे ज़ादा नुकसान हमारे बच्चों का है। हम तो अपना जीवन जी रहे थे, लड़ाई जगड़ा करके कैसे भी, ना घरवाली सुखी थे, ना पती, ना मेंग, कोई, मतलब ये समझ में नहीं आ रहा था कि हम लोगों की जिन्दिगी में सुधार कैसे होगा, पस यही लगता था कि डिवास हो जाएगा, पती भी बोलते मतलब जिन्दिगी का सबसे बड़ा दुख था कि मैं कह सकती हो ऐसे कि समझ नहीं आता है और एक लड़की को तब जब उसके पिता ना हो माय के में, मेरी मा के लिए, मेरे छोटे भाई और एक बहने, तो इस कारण ये भी दुख होता था कि मैं जब माय के जाओंगी तो लो ही और स्वयम को बदला उसी ही कि है, मैंने खुद को बदलना ही सबसे पहले सुनु किया और जैसे ही मैंने नेचर बदला, कोई भी कुछ कहता था हां, हां तो जब मेरा नेचर बदला और मुझ में मैंने अपने भाव विचार को बदला समझ आ रही थी, थोड़ी समझ बना तो देख रहे थी कि सामने वाली पर असर था, वन्हा ऐसा नहीं था, जब मैं अपने भाव बिचार नहीं बजलती थी, सामने वाला दो कदम भी आगे चलता था, फिर वो हमारी सासों माहों या पती, लेकिन जब मैंने थोड़ा धीरी धीरी सुरुआ थी कि कि किसी की कहने पर मेरे मन में कोई बिचार नहीं आथा, तो मैं हाँ बोलती थी, हाँ यही है, तो मेरे पती को भी लगा, तो उनमें भी थोड़ा थोड़ा परिवर्थन आया, कि यह ऐसा बोल रही है, तो जो बात वो मेरी नहीं मानते थी, नहीं सुनते थे, वो भी सुनने लगी थी, और जब मैंने सुधार किया तो मैं उसे देख पा रही थी और एक चीज और मैंने USB में सुनी थी कि निरंतर सुख में रहना निरंतर सुख में कैसे रहते हैं और सुख सुभाव है या प्रभाव तो मैं पहले तो यही समझती थी कि प्रभाव है क्योंकि जब कोई अच्छी बात ह ली किन ऐसा नहींटा जब मैं जी समझ बनी अगर हम चाहें अपनी स्वभाव को बदल रहेंके हैं तो हम निरंटर सुख में रह सकती हैं यह हमारी उपर ही डिपैंड है हमारे सिर्फ भाव और बिचार और बिरोद की भावना बदने से ये हो सकता है कि हम निरंदर सुक में हो सकते हैं तो मैंने ये सुरुवात की पहली मुझे चोटी-चोटी बातों के गुस्सा आया था तो जैसे कुछ भी सासों माने कहा कि तुझे ये नहीं करना है तो मुझे लगता तो मुझे यही करना है उससे क्या होता था? बिरोद बढ़ता था लड़ाई जगर बढ़ता था पर मैंने फिर कोई भी बात होती थी मैं अपने जीवन में जीने की सुरुवात कर दीती तो सुख में रहना चाहती थी, इसलिए मैं कुछ बातों को ध्यान ने देती थी, सिर्फ हाँ, मतब सुनती सब की थी, करती अपने मन की थी, तो बस उतने में हाँ हाँ कह देती थी, मैं अपनी हिसाब से रहती थी और काम करती थी, तो थोड़ा सा ये था कि मुझे सुख मिल और जब मुझे सुख मिल रहा था, तो सबसे ज़्यादा असार मेरी सरी मेरी बॉड़ी पर था, क्योंकि जब ये लड़ाई जगड़ा चलता था, तो मैं इतनी ज़्यादा बीमार हो गई थी, प्रेशन में चली गई थी, माइग्रेन की प्रॉब्लम हो गई थी, सुख में रहने की क्रिया को सीखा है, कि भीया हमको कुछ भी हो जाया, कुछ भी कोई कहले दू बाते, कहले, मैं सुनूगी और मुझे सुख में रहना है, तो इस प्रकार से, इस तेब थी में जो भाव, विचार, सहज है या नहीं सहज है, क्या सही है, क्या सही है, क्या नह नहीं होगा, सामने बाली को गुस्सा तो नहीं आएगा, तो ऐसा करकि मैं बहुत सो समझ के बोलती थी, घर में बात करती थी, तो इससे क्या है कि अती में भी चेंज आया और साससुर में भी आया, जब मुझ में धीरे-धीरे चेंज आया तो विबात अपने हाप कम होने लग और इसका निर्णय में ले पा रही थी भाव विचार जो भी चल रहे थे और उसे में समझ भी पा रही थी कियार में जो भाव विचार है बिरोध की नहीं आ रहे हैं अच्छे विचार आ रहे हैं मैं संबंद विबस्त संबंद को भना पा रही हूं सुधार हो रहा है तो सब थोड़ा सा अच्छा माहोड हो गया था और जब मेरे घर में लड़ाई जगड़ा सांथ होने लगा है तो मेरे पडोस में मेरे दिस्तिदारों को लगने लगा कि या अचानक से ये क्या हो गया इनके घर में ऐसा क्या हो गया कि भाई अब इनके हां लड़ाई जगड़ा नही मेदी ही फ्रेंड है उनके घर में भी बहुत जादा लड़ाई जगड़ा होता था तो कभी-कभी उनको लगने लगता थे कि भावी आपके घर में ऐसा कौन सा जादू हो गया है आप इतनी परिशानती मैंने देखा है आई दिन लड़ाई जगड़ी होते थे और एकदम से इ देख रहे हैं कुछ भी मुझे जरूरत पड़ती है तो मेरी हैल्पी भी करवा रहे है तो ऐसा क्या हो गया आपके घर में तो उसको लगने लगता था कि हम पत्ती-पत्मी तो बहुत लड़ाई जगड़ा करते हैं कुछ आप ऐसा मुझे बताई तो जब भी मैं फिर होती तो उसके घर पे जाती थी और जो भी मैं यूएजबी से थोड़ा-थोड़ा सीख रही थी या समझ बना पा रही थी वही बात में उसको रखती थी कि देखो मेरा कारान तो यही है कि मैं खुद को बदल रही हूं क्योंकि सामने बाला नहीं बदलना चाहता है तो ऐसे ही ल पाता है उसको इतनी ज्धार नहीं कि उसको भी बहुत ज्यादा गुझसा आता है जिब पती लड़ाई जघड़ा करने प्याता है तो वो उससे भी ज़ादा बहुत प्रोधया घ्ण समाल नहीं पाती है अपने आपको तो और ज्यादा क्रोध में सब भूल जाती है कि क्या करना है बोले उनने ऐसा कहा तो मैं तो सवाध ही नहीं रखाई मैं ऐसा बोल दिया या मैंने अपना हाथ काट लिया क्योंकि उसका अपने गुछ से पर कोई काबू नहीं था तो फिर मैंने समझाए कि बस लड़ते रहो अपने बच्चों को बरबाद करो चोटे-चोटे बच्चे हैं तो मैं कौन समा लेगा तो उसने थोड़ी सी सुरूबात की फिर कोई भी बात होती थी जैसे एक दिन उसकी बेटी का जनम दिन था तो उसने स्वास्त सही नहा होने के कारण जनम दिन नहीं मनाया च्छोटे बच्चों को बछाके घर में सैलिवरेट कर लिया और किसी को नहीं। मनें आ रहा है मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है सामने वाली दीदी ने आज मुझे ऐसा बोला तो अब मैं क्या करूँ? तो फिर मुझे हासी आयो मैशन आएओ मैंने कहा कि ये बताव तुम अपने सभाव में हो ओ सोयम को सोयम से देख पा रही हो क्या करना है अपनी समझ बनाओ, तुम्हे सुक में रहना है कि दुख में, उनका काम था तुम्हे तुम्हें को टैंसन दी दो बाते सुनआ हिए, अपने घर में आराम से लेती हैं, टीवी देख रही है, मगर तुम क्या हो, अब पती के साथ लड़ाई जगड़ा नहीं हो रहा है, तो सामने वाली की बातों को लेकी बैठ रही हूँ, अब तुम्हें गुस्सा आ रहा है कि उन्हें ऐसा बोल लिया, तुम तो मस्त इंज्वाय करो ना, हाँ दीदी हमारा सरी सही नहीं था, हमारे पास पैसे नहीं थी, तो क्या करें, हम तो सोच रहे थे, क्या आप से ले ली थी, इस तरह से बड़ी हसके बात करती, और बहीं बात को छोड़के, अपने आराम सिरह व सुक में, हमें सामने वाला क्या कह रहा है, ये नहीं सोचना है, आप कैस समझ बना रही हो और क्या करना है यह सोचो ना तो फिर वो हांखोस हो गए बोली हां यह अच्छा कहा नहीं तो हम तो परेशान थे आप से बात करके हमें यह समझ में आ गया है मैं तो सुक्त में रहना है हम क्यों उनकी बज़े से परेशान हो तो इस तरह से थोड़ा- कि भाव विचार देखने का जो आधार क्या है सही समझ के आधार पर देखती हूं तो सुखी होती हूं और मानिताओं के आधार पर देखती हूं तो कभी-कभी सुखी और कभी-कभी दुखी हो जाती हूं क्योंकि भाई मानिता है और यह मानिता जो लोगों ने बना लिये तो ज़्रूरी नहीं है, के हमेसे यहीं सही हो. मेरे देवार की साधी थी, जून में 28 जून को तो जून में तो बादिस होती है, यह सब जानते ही है, लेकिन बहुत जादा बादिस होने के कारण, मेरी मम्मी जी को लगा जो ढ़नाच चाहिए तो उन्होंने क्या कि गड़ीज ह Windows जी को लेकर पानी में डोगा दिया तो मैंने खैं मम्मी कि इससे न पानी रुप जाता है जितने दिन गड़ीज है पानी में रहेंगे तो बारिस नहीं होगी तो मैंने भार याल यह तो अच्छा तरीका है, मतलब जब हमको वारिस ना करना हो, यह हम कर सकते हैं। देखा तो ऊस समय दो दिन वारिस नहीं हुई। मुझे ऐसा लगा कि हो जाता है लेकिन एक बार और ऐसा हुआ कि फिर ढाली, लेकिन वारिस नहीं अच्छावी। तो फिर मैं समझ गई कि मानिता पर कभी-कभी हम सुखी हो जाते हैं क्योंकि हमेसा जरूरी नहीं है कि हमने मानिता मान लिए तो यह हमेसा होना ही है तो यह बात मुझे समझ में आई कि मानिता हम मान लेते हैं लेकिन कभी पूरी होती है कभी पूरी नहीं होती है तो इस कारण से घर का माहुल चेंज हो रहा है, मेरे बच्चों में भी बहुत अलिवरतन आ रहा है, जैसे ही मैंने अपने नेचार स्वयम को स्वयम से देखा, निरंता सुख का प्रयास किया, तो उससे मेरी बच्चे बहुत खुस हैं, क्योंकि मैं और जब मेरी पती मिलके द आठ साल का है, नौ साल का, और बेटी मेरी छेकी कंप्लेट हुई है अभी, तो उन में इतनी समझ आ गई है कि जब भी वो यू एच्पी की क्लास सुनती है मेरी बेटी, तो वो भी सुनने लगती है कि हमें एक अच्छा इंसान बनना है कि बुरा इंसान बनना है, हम क्या है और बोडी क्या है, तो बेटी कल मेरी दादा दादी को समझा रही थी कि देख दादा, आप सेल्फ क्या है, आप आखे बंद करोगे न, चिनवारा भी घूम के आ जाओगे, आप बहां देख लोगे मेरी ये गाडी रखी है, और बोडी तो आप पी पर यही है न, ल समझा रही थी, तो उसकी बुआ भी बहुत खुछ थी, हमको भी लग रहा था कि नहीं पच्चे समझधार हो रहे है और उनकी भी समझ बन रही है, तो बेटा बेटी और कभी-कभी जब मैं बीमार होते हूं, तो आराम से कहेगी, ममा आज आप बिल्कुल नहीं उठोगे, बिस्तर पे लेटोगी, डैडी, आप खाना बनाओगे, मैं जाडू करूगी, और भाई बरतर साफ करेगी, ममा आज बिल्कुल काम नहीं करेगी, तो मुझे खुसी है ये देखके कि मेरी बच्चे सही गलात को समझ पा रहे हैं, अच्छे संसकार व्यजबी की जो समझ की ब तो उनको भी बताती है, तो ये बहुत ही अच्छी खुसी की बात है, इसका प्रभाव हमारे घर में सबसे जादा देख रहा है, तो पड़ोसी साथ में जितने भी हमारे रिलेटेव हैं, उनको बहुत खुसी होती है कि तुम लोग बताव इतना लड़ाई जगडा करके रह रहे थे, आज इतने अच्छे से सुख में हो, बच्चे भी समझदार हो रहे हैं, तो ऐसा थोड़ा सा हमने शुरुवात की है, घर का माहौल साथ ससुर के बीच भी कोई बिरोध नहीं है, सब बढ़िया चल रहा है, और हम अगर संबंध वेवस्था से अस्तित को समझना, पहले मुझे लगता था कि संबंध जहां हमारे अच्छे हुए हैं, तो वेवस्था अपने आप बन जाती है, सिर्फ मैंने इसका प्रयास घर में ही किया था, कि घर में तो सबसे संबंध अच्छे हो गए हैं हमारे, भई अगर संबंध हैं तो बहां विरोध नहीं होना चा कि घर में तो मैंने संबंध को ठीक कल लिया था, तो वेवस्था अपने आप ही ठीक हो गई थी, लेकिन मैं अपनी जॉब की बात करूं, कि जैसे कि मैं एक माश्टा ट्रेनर हूं, और ट्रेनिंग देने जाती हूं, तो मेरे साथ 10 लोग जोड़े हैं मेरी टीम में, तो हम एक ही गारी से जाती हैं, तो उन लोगों मैं ये कैसी हूं कि मेरी किसी से भी लड़ाई जगड़ा नहीं होता था, मैं 8-9 लोगों से सबसे जुड़ी रहती थी, कभी भी किसी से, और रोज उन लोगों के बीच में जो बिवाद होता था, कभी गारी को लेके मुझे आगे बैठना है नहीं पहले मेरा गाउं पहले आया तो आठ दस लोग जब पढ़े लड़ते रहते थे मैं चुप बैठी रहती थी तो फिर एक दिन दीदी बोलती है रमा दीदी कि मोहनी बड़ी बड़ी बदमास हो तुम ये क्या बात है हम लोग रोज लड़ते रहते हैं लेकिन आज आप लड़ देए हैं कल दीपा को लड़ना है या तीसरे को किसी को भी छोटी-छोटी बातों पर तो क्या आप मेरी समझाने से समझ पाएंगी या मैं आपको रोग जूं कि नहीं दीदी आपको ऐसा नहीं करना है तो क्या आप मानेंगी तो फिर मैंने जहां से कसे थोड़ी बीघंड़ने और हमें लड़ाइ जगड़ा में लिहां करते हैं पैड़ी होता कभी बेटी से कभी प्ती से लेकिन थोड़ी देर के मिए आपका संबंध है बेटी है पती है बेटा है थोड़ी दर नाराज होंगी भिट नॉर्मल वस लेकिन यहां आप तो आपको संबन्द नहीं है बहां की वेवस्ता नहीं बनती है आप सोचिए कि यह हमारा परिवार है हमको छूटी चूटी बातों पे नहीं लड़ना है कोई भी कहीं बैठ जाओ इतनी बड़ी गाली है आगे पीछी से मतलब नहीं तो ये उनको बात बहुत अच्छी लगी फिर उनों ने पूछा कि हमको भी जोड़ो ना यूजबी क्या है यार हम भी फिरी हैं हम भी सीखना चाहते हैं तब ये तो तुम्हारा किसी से तुई लड़ाई जगड़ा नहीं होता है तुम सबसे बात करती रहती हो और सब लोग कोई भी बात होती है तो तुमसे एक सामने रहे हुँ तो ऐसा करके थोड़ा सा जब मैंने वेवस्था को समझा और संबंद यहां तो पुझा संबद बनाइखा और सब कुछ जॉब में भी मेरा अभी अच्छा चल रहा है तो इस तरह से और वेवस्था में मेंandır सब बनाएख घर परिबार में सब अच्छा चल रहा है घर में भी मैं अवशकता नुशारी चीजों को भी लाती हूं जितनी हमारी जरूरत है उसको ही रखती हूं क्या आज की जेट में हमारी इस चीज को जरूरत है बस तो की जरूरत है तो मैं लेती थी अनिता नहीं लेती थी क्योंकि ज इस पे भी मैंने थोड़ा सा ध्यान दिया है कि क्या इस चीज के बगेर मैं चला सकती हूं या इसके बगेर मेरा काम चल जाएगा अगर चल जाएगा तो मैं नहीं लेती हूं अगर जरूरत है उसकी बहुत ही जादा तो मैं उसको लेती हूं तो पहले मुझे लगता था कि मतलब शरीर पर ध्यान ना देना, आराम ना देना, और काम ज़्यादा होना या संघर्ष कर लीना. तो फिर मुझे एक दिन भावी से बात हुई सिरीमती अरोना जी से मैं जब भी फिर होती हूं तो भावी से बात कर लेती हूं या जब भी मुझे कुछ समझ में नहीं आता है कि भावी आज मेरा क्लास छूड़ गई है सेसन छूड़ गया है तो आप बताईए तो फिर उनने पताया मैंने बताया कि आप मेरी तव्यट ठीक नहीं है थोड़ा सा काम जादा हो गया तब उन्होंने मुझे बताया कि विवस्था जिसे तुम विवस्था कह रही हो कि घर परीबार बच्चे इस पे तो तुम अच्छा काम कर रही हो अपनी समझ बना पा रही हो लेकिन ज दवाओं पर डिपेंड रहोगी दवा खाती रहोगी कैसे बच्चे देखोगी कैसे घर समालोगी तो इस तरह से मैंने ध्यान दिया कि हां अगर मैं हूँ बॉड़ी है बॉड़ी में आराम है मैं रिलेक्स कर रही हूं तो सब मैं अपनी बच्चे परिवार देख सकती हूं वरना सारी विवस्था गड़वड है तो ऐसे फिर मोझे विवस्था में मैंने अपनी बॉड़ी का भी सबसे भिसेज ध्यान दिया है कि काम उतना ही करना है क्योंकि बॉड़ी को भी आराम चाहिए इसेल्प को आराम नहीं चाहिए लेकिन बॉड़ी को आराम चाहिए तो उस तरह कि मैं काम भी अब थोड़ा सा अपने आराम देख के करती हूं कि मैं कहीं बीमान ना पड़ जाओं ने तो घर की जो विवस्था है वो डगमगा जाएगी और बच्चों में भी थोड़ा सा दिक्कत आएगी अब मैं संबंद विवस्था से अस्तित्य को समझ रही हू अब अभ्यास दोग की बात करूं जिसमें मैंने जड़ एकाई को समझ रही हूं और जिसका उधारन मैं अपने सरीर को ही दे रही हूं कि कितना मुझे काम करना है और कितना मुझे उसको आराम देना है और स्वयम से सरीर को देख पा रही हूं पहले मैं नहीं देखती थी ज जिसे जीवन की जरूरत क्या है? सुक, सम्मान और सरीर की जरूरते हैं, अगर सरीर की जरूरतों की बात करूं, तो मैं इतनी, मतलब पहले तो मुझे इतना था कि कपड़ों में भी बहुत ज़्यादा सौक था, खाना में भी, आराम में भी, लेकिन अब मैं एक सरीर की जो दे रही हैं, और इन बोनों के भी सूचनाओ का जो आदान प्रदान होता है, उसको भी मैं देख पा रही हूं, जैसे सिर में दर्द होना, तो यह जर्में दर्द है, गोली खाना है, नहीं खाना है, या भी मैं सूचनाई आ रही हैं, इनका निरनाए ही मैं ले पा रहा हैsomething, मतलब सेल्फी ले पा रहा है, और इस से जो मैंने बताए हैं कि जब मैं कोई भी बात को सोचती हूं, समझती हूं, तो सब माहॉल भी अच्छा चल रहा है, मैं अपने ग्यूटी पे भी ध्यान दे पा रही हूं और सबसे बड़ी टेंशन थी मुझे मेरे बच्चों में थोड़ा सा उमार में छोड़ते हैं काम एच के होने के कारण बच्ची सहतान भी बहुत थे और समझ नहीं पा रहे थे लेकिन अब उन्हों को भी सुधार है जैस को आज क्या सिखाया क्या पड़ाया तो वह भी बोलना चाह रही थी तो इस तरह से मैं बहुत-बहुत धन्नवाद देना चाहूंगी यूएच्वी का क्योंकि हमारे जीवन में जो भी आज इतना ज्यादा चेंज हैं हम सुख में रह रहे हैं हम पती-पतनी साथ हैं एक उसे यह तो वह चुप हो जाएंगी यह मैं चुप हो जाओंगी तो बढ़ नहीं पाती है और दोनों समझ लेते हैं कि भाई यहां मैं गलती यहां वह गलती और बेटी भी आजाएगी कि बस अब आप लोग ज्यादा बात मत करना नहीं तो भी लड़ाई जगड़ा करने ल लड़ने लगोगे तो इस तरह से मैंने आज अपनी जो सेरिंग रखिये तो सबसे जादा धन्यवाद देना चाहूंगी मैं यूएजबी को और भाई सब भागवान शिंग परमार जी को और भावी जी को क्योंकि उनके माध्यम से ही हम यूएजबी से जोड़े और जैसा क उन्होंने सबसे पहले कहा था हमारे घर आये थे अभी नंदन पत्र को देखकर कि मोहिनी उसमें कुछ पंतियां लिखे थी कि जिस घर में पलकर बड़ी हुई कल सुना ये आंगन होगा रोएंगे कोई भाई पिता रोता माता का मन होगा तो कुछ पंतियां उन्हें बहुत बहुत धन्यवाएं तुदारन है ये कैसे परिवार में संबंधों में परिमार्जन होता है समझने से कैसे आपसी संबंधों में सुख होता है परिवार में वेवक्ता होती है और उसका जो परिवार के बाहर जो समाज है उस पर भी कैसे प्रभाव हो जाता है और उस पर उसके लोग भी प्रेरी पार ही है अपने वर्क प्लेस पे अपने अडो स्पोर्स में उससे जिस तरह का एक बातावन बन रहा है बहुत ही उत्पिस्ट दारन है आप लोग पहले भी शेरिंग करते रहे हैं और हर बार आपकी शेरिंग से साथिनों को प्रेड़ना मिली है अजब भिया ने जैसा शेर क क्या कि पहले वो जिस तरह की पत्रकारिता करते थे और जिस तरह क्या कांच्छाएं थी उनकी और समझने के बाद जिस तरह कि अब उनकी एक निश्चित गती बनी है निश्चित लक्ष बना है और एक पॉजिटिव जर्नलिजम को वह आगे लेके चाह पा रहे हैं तो यह अभी एक मतलब बहुत ही उत्रिस्ट उदारन है जर्नलिजम के छेत्र में भी अपने को बहुत सारा काम करना भी शेयख है अभी इस तरह का जनलीजम का प्रस्कोप बन गया है जो सुझधा केंज़ित और उन्माद केंज़ित हो गया है इसके बजाए कैसे हम इसको भी एक स परिवार में जिस तरह से हर्मणी बनी है कब को बहुत अच्छा लग लग रहा है। zweetle बिए भली शेयर कर नहीं आई पर आंतु जिस तरह से शेयर कर रही थी कि वो भी इस तरह से सवाध कर पा तो बहुत ही बढ़िया आप लोग करते ही रहे हैं और भगवान भिया के साथ जूरकर तमाज के अस्तर पर जो काम हो रहा है उसमें भी आप लोग भागिदार है एक बहुत अच्छी समभावना बन रही है पहले भी बात हुई थी कि आगे जब हम लोग डिविंग मॉडल्स और ठीक से काम कर पाएंगे तो आप यह से परिवार और जो समू है तो बहुत ही बढ़िया मैं दुबारा सुन रहो पहले भी पत्रेकारी कता आपकी सुनी थी लेकिन आज एक छोटा सा सवाल आधे मिनिट का है कि पहले कौन बदला दीदी मुहिनी दीदी बदली कि आप ब प्लीज मैं भगवान से सर के पास पहले मैं पहुचा था तो वहां से उन्होंने अब्जर्ब किया कि लड़का थोड़ा सा भुचा हुआ है तो फिर उन्होंने मुझे तो मैं कह सकता हूं कि पहले मैं समझा फिर उसके बाद परिवार को समझाया यह लेकिन दीदी के शेरिंग से यह लग रहा है आप दोनों की तो दीदी बहुत कुछ समझ गई और काफी लोग आप तो पत्रकारिता कर रहे है तो काफी अच्छा है यह चुका परिमार्ज ना परिवार में बदलाओ का यह बहुत बड़ा काम आपने किया है और आपके साथ साथ मैं भगवान भिया और अरुना दीदी को भी बदाई दूंगा तो यह एक फोटा प्रस्ण है अभी जी प्रशाद भीया ने पूछा वैसे ही जैसे आप तीन साल पहले आये है यूएची में और मोहिनी जी एक साल पहले आई है तो यह जो आपके बीच में से बिल्कुल थोड़ी सी हवा भी नहीं जा रही थी इतना खराब था माहुल और अपने बात रखी तो सामने वाला तो बिल्कुल यह आपका ऐसे है वह जो परसी थी है पहली बार क्या आपने बोल के उनको यह करने के लिए लगाया कि अपने अपना व्यावाहर में बदलाव लाया फिर वह समय कितना था मतलब कितना समय आपको इंज़ार करना पड़ा थ चुकी हूं कि जब यह जुड़े थे तो मुझे इंट्रेस्टे नहीं था यह किलास लेते थे और आउन करके ते स्पीकर रख देती थी तो मैंने बताया कि कभी-कभी तो मुझे गुस्सा आता कि क्या सुबह सुबह से खुद और जाते हैं मेरी नीद हराव करते हैं लेकिन ध्यान तो मेरा जाता था जब भी मैं किसी की संती थी तो यही संती थी का आज मैंने बदलाव किया है तो आज मुझ में ये सुधार हो गया तो आधी-अधी बात में सुनती रहती थी और फिर जब मुझे भाई-सब ने बोला भावी ने बोला कि आपको जोड़ना चाहिए तो मैं उनकी बात नहीं डालती हूं, मैं जुडी और इस एक बात और बता दूँ कि मैंने यूएजबी को क्यों अपनाया, क्योंकि मेरी माने मुझे ही हमेसा समझाया, भले ही गलती है इनों भी लेकिन उनका कहना कि मेरा दामान तो ही रहा है, तुमको ही बदलना पड़ेगा अगर तुम बदल गई तो सब सही हो जाएगा, तो फिर भी बात मैंने यूएजबी में देखी, यूएजबी भी खुद कह रहा है कि स्वयं को स्वयंग सेखू, तो फिर मेरा ध्यान और ज़्यादा यूएजबी पे गया, तो मैं मैं चुरी, मैं आज सुख में हूँ और तो अगर आज यह खुस होते थी, तो मैं और ज्यादा खुस हो जाती थी, आज इनका नेचर तो बहुत बदला है, तो इस तरह से दोनों न सुरुवाती, घबी मैं खुस होती थी, तो यह ज़ादा खुस होते थी, आस्जि ने कुछ कहा नहीं, मैं ऐसा सामान मी लाया, तो कितना समय लगा इनको बताने के लिए एक साल इक तो होता है नहीं नहीं एक नहीं होता है एक से डेर साल लगा है जी जी बहुत-बहुत बदाया आपको बहुत मुश्रुफ कामना है प्रायोगिक भी थी लेकिन अभी अजय से मैं संतुष्ट नहीं हूँ और अजय को अभी बहुत काम करना है अभी जो आपकी बाहर की यात्रा है ये बहुत अंधर ले जाने की जरूरत है फिर जिस प्रकार से पत्रकारता के छेत्र में इस समय संपूर बिस्ट को ही पत्रकारों की जरूरत है क्योंकि जिस प्रकार से फिल्म है जिस प्रकार से जो माहल बनाया जा रहा है समच को तोड़ने का उसमें सार्थक जनलिजम को लाना ही होगा अभी कल ही मैं एनिमल फिल्म को देख रहा था तो कितना दुरभाग है देश का कि हम नाम भी मानविये नहीं रख पा रहे हैं उसके अंदर जिस प्रकार से क्राइम दिखाया गया है अभी कभी मैं फिल्में नहीं देखता था लेकिन एनिमल फिल्म ने मुझे चौका दिया और उसमें किस प्रकार से खुन खरावा किस प्रकार से अभद्रता दिखायी जा रही है तो समाज में जिस प्रकार से संस्कृति को शभ्यता को कुछ अक्र जो चल रहा है उसके लिए जैसे देश के और भी जो लोग हैं सबको मिलके सोशल मीडिया का सदोप्यों क्याते किया जाए इस पर हमें काम तो अजय जी और मजबूत बनिये और आगे बढ़िये बारों को जोड़िए तो बढ़िया मेरी बहुत सुपकाम ना है जी जीन भी जिस प्रकार से काम किया वो इस्चित प्रसंत्री है लेकिं आगी और रटकी देवात है जी थेंक यू जी थेंक यू है सभी को धन्यवाद सभी को नमस्तर बहुत अच्छी शेरिंग गई कि आज की शेरिंग से एक डिवोर्स के मुद्दे पे भी अच्छा इंपुट मिला साखियों को और हमें लगता है इस पर भी थोड़ी स्टड़ी होनी चाहिए कि जिन परिवारों में बातों पर आवेशित होकर डिवोर्स हो जाता है उन परिवारों में इस तरह के आगी कि स्थिती बनी और जिन में थोड़ा सा ध्यान दिया समझने पर तो आगे किस तरह कि स्थिती बनी तो इस पर थोड़ा के शोध कारेगर हो रहा हो तो इसको हम लोग ध्यान मिला सकते हैं और यह बहुत इंपॉर्टेंट शेरिंग लेगा आथी बहुत ही बढ़िया में तासर सब्सक्राइब कामना बढ़ाईए